और इसी क्रम में आपको एक बड़ी खबर दें कि हिजाब पर जारी सियासी घमासान में अब AIMIM चीफ असदुद्धी नौवाईसी भी शामिल हो चुके हैं उन्होंने अपने ट्वीटर हैंडल से एक ट्वीट करते हुए लिखा कि इन्शालला एक दिन हिजाबी प्रधानमंत्री बनेगी उन्होंने एक वीडियो भी ट्वीट किया है और इसमें वो कह रहे हैं कि हिजाब नकाब पहन कर बच्चियां कॉलेज भी जाएंगी, डॉक्टर भी बनेगी, कलेक्टर भी बनेगी, बिजनिसमेन और S.V.M. भी बनेगी उन्होंने काया कि शायद उस दिन तक मैं जिन्दा न रहूं, लेकिन एक दिन आएगा जब एक बच्ची हिजाब पहन कर प्रधानमंत्री बनेगी ये पहला मौका नहीं है जब OVC ने इस विशे पर खुल कर बयान दिया हो इससे पहले भी हिजाब का विरोध करने वाली बच्ची यह वो तारीफ कर चुके हैं जो कुछ उन्होंने लिखा है वो भी आपको दिखाते हैं और कहा है वो भी आपको दिखाते हैं और हम अपनी बेटियों को इंशाल्ता होताला अगर वो यह फैसला करती है कि अबा अमी में हिजाब पेनोगी तो अबां अमी पेने ही बोलेंगे बेटा पहन तुझे कौन रखतान देखेंगे इंशाल्ला हुआ आप लिकाब पहलेंगे, तालेज को जाएंगे, डाक्टर भी बनेंगे, कलेक्टर भी बनेंगे, एस्टीम भी बनेंगे, बिजनस्मेंगे, और एक दिन याद रखना तुम कांग की जनता, शायद बैस जिन्दा नहीं रहूँगा, तुम देखना एक दिन इस देश की पदान कि भी बनेंगे, प्रिक देखना बनेंगे, देखना लिकाब़गे।